नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities डॉट इन। इस वक्त की बिहार की सबसे बड़ी ब्रेकिंग खबर, पटना हाईकोर्ट ने दारोगा बहाली की मुख्य परीक्षा का परिणाम निरस्त कर दिया है। मतलब रिजल्ट रद्द कर दिया गया है दारोगा बहाली की मुख्य परीक्षा का। इसे लेकर दारोगा बहाली की परीक्षा के मुख्य परिणाम को लेकर बिहार में कई बिहार में पिछले कई माह से लोग सड़क पर भी थे और कोर्ट में भी लड़ाई लड़ रहे थे। तो अभी से कुछ देर पहले पटना हाईकोर्ट के जस्टिस शिवाजी पांडे ने फैसला सुनाया है। उन्होंने पहले सुनवाई के बाद फैसला रिजर्व रखा था और अब फैसला आ गया है कि दारोगा बहाली की मुख्य परीक्षा का परिणाम रद्द कर दिया गया है। जस्टिस शिवाजी पांडे ने बिहार पुलिस कर्मचारी चयन आयोग को कहा है कि वे रिजल्ट को रिकास्ट करें, मतलब जो परिणाम निकाला गया था उसमें कई तरीके की गड़बड़ियां पाई गई, बहुत सारी शिकायतें थी, कोटा को लेकर शिकायतें थी, क्वेश्चन पेपर को लेकर शिकायतें थी, महिला कोटे में पुरुषों के घुस जाने की शिकायतें थी। तो ये तमाम तरीके की शिकायतें थी और कोर्ट ने पाया कि जो लोग चैलेंज कर रहे हैं रिजल्ट को उनकी बातों में दम है और इस तरीके से अब हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला कर लिया है। दारोगा बहाली की मुख्य परीक्षा का परिणाम निरस्त कर दिया गया है। मतलब बिहार पुलिस कर्मचारी चयन आयोग की भद्दपीटी है कि उस कि उसके स्तर पर रिजल्ट में गड़बड़ी हुई है। इसी कारण हाईकोर्ट को परीक्षा का परिणाम रद्द करना पड़ा है। दारोगा बहाली के जो अभ्यर्थी थे, जो परीक्षा में सफलता हासिल करने से वंचित रह गए थे, वे लगातार संघर्ष कर रहे थे, सड़क पर संघर्ष कर रहे थे, कोर्ट में लड़ाई लड़ रहे थे और अब फैसला आ गया है कि पटना हाईकोर्ट ने बिहार पुलिस कर्मचारी चयन आयोग को रिजल्ट को नए सिरे से तैयार करने को कहा है और सारी प्रक्रियाओं को, जो वाजिब प्रक्रियाएं हैं, उनका पालन करने को कहा है। मतलब जो अभी परिणाम आए थे वह परिणाम अब मान्य नहीं है, नया रिजल्ट तैयार किया जाएगा। दारोगा बहाली की मुख्य परीक्षा का परिणाम निरस्त हो गया है। संघर्ष कर रहे छात्रों को सफलता मिली है और उनके भीतर एक नई उम्मीद जगी है, नई आस जगी है। अब बिहार पुलिस कर्मचारी चयन आयोग पर भी प्रेशर होगा कि वह नियमों का पालन कर सही रिजल्ट तैयार करे, कोई गड़बड़ी न हो, कोई चूक न हो, इसका ध्यान रखे, क्योंकि पटना हाईकोर्ट ने खुद इसे देखा कि गड़बड़ी की गई थी। तो इस वक्त की सबसे बड़ी ब्रेकिंग खबर कि दारोगा बहाली की मुख्य परीक्षा का परिणाम निरस्त कर दिया गया है। आप देखते रहिए live cities डॉट इन।